नमस्कार, आपका हमारे news channel UK twenty four news में स्वागत है। मौसम समाचार, उत्तराखंड के मैदानी क्षेत्रों में बढ़ सकती है ठिठुरन। उत्तराखंड में पश्चिमी विक्षोभ का बहुत हल्का असर दिखाई दे सकता है। इस कारण आगामी एक दो दिन में मैदानी इलाकों में ठंडी हवाएँ चलने से ठिठुरन बढ़ सकती है। मौसम निदेशक डॉक्टर विक्रम सिंह ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अगले तीन से चार दिन तक पूरे उत्तराखंड उत्तराखंड में मौसम शुष्क रहने के आसार हैं। हरिद्वार एवं यूएस नगर में उथला एवं मध्यम कोहरा सुबह और शाम रह सकता है। दूसरी ओर दून में दिन के समय धूप निकलने से तापमान बाईस दशमलव नौ डिग्री दर्ज किया गया। रात को ठंडी हवाएँ चलने के साथ ही पाला जमने की वजह से तापमान सात डिग्री रहा। इससे सुबह शाम एवं रात को ठंड में इजाफा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों की अवहेलना पड़ी भारी, उत्तराखंड डीजीपी को हाईकोर्ट में पेश होने के आदेश, जानिए पूरा मामला। उत्तराखंड पुलिस को सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का अनुपालन कर, न करना भारी पड़ा है। मामला थाना रामनगर में पंजीकृत मुकदमे को लेकर आरोपियों की गिरफ्तारी से जुड़ा हुआ है, जिसे सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों की अवहेलना के रूप में देखा गया है। अब इस पर हाईकोर्ट ने नाराजगी भी दर्ज कराई है। रामनगर में शराबी ने रॉन्ग साइड में दौड़ाई कार, टक्कर में तीन लोग घायल, पुलिस ने दबोचा। नैनीताल के रामनगर में देर रात तेज रफ्तार कार का कहर देखने को मिला, जहां चालक ने रॉन्ग साइड में कार दौड़ा दी, जिसके टक्कर तीन लोग घायल हो गए। घायलों में एक बच्चा भी शामिल है, जबकि एक शख्स की हालत गंभीर होने पर उसे हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है। उधर पुलिस ने कार चालक को गिरफ्तार कर लिया है। सोबन सिंह जीना विश्वविद्यालय परिसर के हॉस्टल में छात्र की मौत, विश्वविद्यालय प्रशासन में मचा हड़कंप। सोबन सिंह जीना परिसर अल्मोड़ा के हॉस्टल में एक छात्र का शव मिलने से विश्वविद्यालय प्रशासन में हड़कंप मच गया। आनन फानन में विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से घटना की सूचना पुलिस को दी गई। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और छात्र शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम की कार्रवाई के लिए भेज दिया। वहीं पूरे मामले में अल्मोड़ा पुलिस जाँच कर रही है। हल्द्वानी बाल संप्रेषण गृह दुष्कर्म मामले में जाँच के आदेश, दो महिला कर्मचारी निलंबित। हल्द्वानी बाल संप्रेषण गृह मामले में एक्शन हुआ है। बाल संप्रेषण गृह की किशोरी से दुष्कर्म मामले में विभागीय जांच के आदेश हुए हैं। साथ ही मामले में बाल विकास मंत्री रेखा आर्य ने दो महिला कर्मचारियों को निलंबित कर दिया है। साइबर क्राइम का शिकार हुई मित्र पुलिस, हैक हुआ चमोली पुलिस का फेसबुक पेज, दस दिन बाद भी नहीं हुआ रिकवर। उत्तराखंड में साइबर अपराधों की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। बड़ी बात यह है कि खुद उत्तराखंड पुलिस भी साइबर हमलों के शिकार हो रही है। इस बार मामला चमोली पुलिस का है, जिनके फेसबुक पेज को साइबर अपराधियों ने कई दिनों से हैक किया हुआ है। बावजूद इसके अब तक पुलिस मामले में कुछ भी नहीं कर पाई है। डीएम सोनिका ने किया नगर निगम का निरीक्षण, ड्यूटी से नदारद मिले कर्मचारी, मांगा स्पष्टीकरण। देहरादून डीएम सोनिका सिंह ने नगर निगम का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान तेरह कर्मचारी अनुपस्थित मिले। डीएम ने सभी से स्पष्टीकरण मांगा है। कोर्ट के आदेश का पालन न करना पड़ा भारी, सस्पेंड हुए रामनगर कोतवाल अरुण सैनी। रामनगर कोतवाल अरुण सैनी को सस्पेंड कर दिया गया है। रामनगर कोतवाल अरुण सैनी को शराब मामले में कोर्ट के आदेश के बाद भी जमानत नहीं देने के कारण सस्पेंड किया गया है।
देहरादून ज़मीन रजिस्ट्री फर्जीवाड़े में एक और गिरफ्तारी, एसआईटी ने हरियाणा से आरोपी को दबोचा, अब तक चौदह अरेस्ट। देहरादून ज़मीन रजिस्ट्री फर्जीवाड़े में एक और गिरफ्तारी हो चुकी है। एसआईटी ने हरियाणा के अंबाला से एक आरोपी को गिरफ़्तार किया है। आरोपी ने अपने दो साथियों के साथ मिलकर देहरादून की दस बीघा ज़मीन को हथियाने के लिए योजना बनाई थी। अब तक मामले में चौदह लोग गिरफ़्तार हो चुके हैं। सीमेंट कंपनी की डीलरशिप देने के नाम पर ठगे 20 लाख रुपए। पुलिस ने बिहार से आरोपी को किया अरेस्ट। सीमेंट कंपनी की डीलरशिप देने के नाम पर धोखाधड़ी करने वाले आरोपी को पिथौरागढ़ पुलिस ने बिहार से गिरफ़्तार कर लिया है। आरोपी ने एक अन्य व्यक्ति को ज़रिया बनाकर बैंक में खाता खुलवाया। खाते से संबंधित सभी चीज़ें अपने पास रखी। फ़िलहाल पुलिस को ठगी के रुपए बरामद नहीं हुए हैं। देहरादून में सातवें इंटरनेशनल ताइक्वांडो प्रतियोगिता का शुभारंभ। दस देश के 250 खिलाड़ी कर रहे प्रतिभाग। देहरादून में सातवें इंटरनेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप का आयोजन किया गया। दो दिवसीय इस आयोजन में दुनिया भर से करीब दस देशों के खिलाड़ी प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए पहुँचे हैं। यह प्रतियोगिता दो दिवसीय है। प्रतियोगिता का शुभारंभ उत्तराखंड के राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने किया। हरिद्वार में जायरोकॉप्टर ने भरी उड़ान। डीएम धीराज सिंह गर्ब्याल ने किया शुभारंभ। पर्यटन के क्षेत्र में बताया मील का पत्थर। हरिद्वार में आज जिलाधिकारी धीराज सिंह गर्ब्याल ने जायरोकॉप्टर के परीक्षण उड़ान का शुभारंभ किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि जायरोकॉप्टर का उपयोग पर्यटन को बढ़ावा देने में मील का पत्थर साबित होगा। सांसद सुरक्षा चूक मामले पर बोले अजय भट्ट, पास जारी करना सांसदों के लिए धर्म संकट। जल्द सबके सामने आएगी सच्चाई। संसद सुरक्षा चूक मामले पर केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट का बयान आया है। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने कहा कि इस घटना के बाद अब सांसदों के लिए पास जारी करना धर्म संकट हो गया है। उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले के पीछे कौन है, जल्द ही सामने आ जाएगा। रुड़की में लुटेरों का कारनामा, गैस कटर से काटा एसबीआई का एटीएम, लाखों का कैश लेकर फरार। रुड़की में कुछ अज्ञात लुटेरे एटीएम ले उड़े। बताया जा रहा है कि लुटेरों ने गैस कटर से एसबीआई का एटीएम काटा, जिसके बाद वे एटीएम में रखी लाखों की रकम लेकर फरार हो गए। औली में उमड़ने लगी पर्यटकों की भीड़, बर्फ़ में कर रहे अटखेलियाँ। बर्फबारी के बाद औली में बड़ी संख्या में पर्यटक पहुँचने लग गए हैं। पर्यटक यहाँ बर्फबारी का भी खूब लुत्फ उठा रहे हैं। कई पर्यटक स्कीइंग का भी आनंद लेते नज़र आ रहे हैं। पर्यटकों की संख्या बढ़ने से पर्यटन व्यवसायियों के चेहरों पर रौनक नज़र आ गई है। राशन घपले में आईटीबीपी कमांडेंट समेत छह पर केस। सीबीआई ने आईटीबीपी देहरादून में जवानों के राशन सप्लाई घपले में तीन तत्कालीन कमांडेंट समेत छह पर मुकदमा दर्ज किया है। इन पर वित्तीय अनियमितता, भ्रष्टाचार और धोखाधड़ी के आरोप हैं। आईटीबीपी के कई अन्य अफसरों, जवानों और सप्लायर के शामिल होने का संदेह है। शादी से इनकार पर ज़िंदा जली छात्रा। प्रेम प्रसंग में शादी से इनकार करना बीए की छात्रा को इतना नागवार गुजरा कि उसने खुद को ज़िंदा जला लिया। बारह दिन से लापता छात्र का शव पुलिस को इसके श्रेणी के जंगल में मिला है। घटनास्थल पर फॉरेंसिक टीम को बुलाकर पुलिस ने ज़रूरी सबूत जुटाए हैं। पुलिस ने आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में एक युवक पर मुकदमा भी दर्ज किया है।
उत्तराखण्ड में अप्रैल से महँगी होगी बिजली। उत्तराखण्ड में अप्रैल से बिजली की दरों में तेईस प्रतिशत तक का इजाफा हो सकता है। यूपीसीएल की बोर्ड बैठक में बिजली दरों को तेईस प्रतिशत बढ़ाने पर मुहर लगी है। खनन कर्मचारियों की हत्या कर शव फंदे पर लटकाने वाला दोस्त धरा। कालसी थाना क्षेत्र के अमलावा नदी स्थित फार्म हाउस में हत्या कर शव को फांसी के फंदे पर लटकाने के मामले में पुलिस ने ब्लाइंड हत्याकांड का 22 दिन बाद खुलासा कर दिया है। पुलिस के मुताबिक पूर्व खनन कर्मी संदीप उर्फ़ मागू की हत्या उसी के करीबी दोस्त ने की थी। हत्या के पीछे संदीप द्वारा अपने दोस्त पर करीबी नातेदार से संबंधों को लेकर गलत टिप्पणी करना मुख्य वजह रही। पुलिस ने हत्यारोपी दोस्त को गिरफ़्तार कर लिया है। पुलिस के फेसबुक पेज पर अपलोड की अश्लील फ़ोटो। चमोली पुलिस के आधिकारिक फेसबुक पेज को किसी ने हैक कर अश्लील फ़ोटो अपलोड कर दी। इससे पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। आनन फानन में अश्लील फ़ोटो को हटाकर अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ड्यूटी के दौरान मोबाइल फ़ोन चलाया तो नपेंगे पुलिसकर्मी। एसएसपी ने ड्यूटी के दौरान पुलिस कर्मियों के मोबाइल चलाने पर सख्त रुख अपनाया है। उन्होंने चेतावनी दी है कि ऐसे कर्मचारियों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। एसएसपी ने ज़िले के सभी थाना प्रभारी को सघन सत्यापन अभियान चलाने के आदेश भी दे दिए हैं। संप्रेषण गृह दुष्कर्म केस में अनुसेवक निलंबित तैनात होमगार्ड को भी लौटाया। हल्द्वानी के बाद संप्रेषण गृह के किशोर के लगाए दुष्कर्म के आरोपों के बाद विभाग ने मुकदमे में नामजद अनुसेवक को निलंबित कर दिया है। यहाँ तैनात होमगार्ड को विभाग को लौटा दिया गया है। शनिवार को जानकारी मिलने पर विभागीय मंत्री रेखा आर्य ने विभागीय सचिव और निदेशक के साथ बैठकर घटना की पूरी जानकारी ली। खनन माफिया ने वनकर्मियों पर किया ट्रैक्टर चढ़ाने का प्रयास। बौर नदी में अवैध खनन की सूचना पर वनकर्मियों की टीम मौके पर पहुँची। इस दौरान खनन माफिया ने वनकर्मियों के ऊपर ट्रैक्टर चढ़ाने का प्रयास किया। वनकर्मियों ने किसी तरह भागकर अपनी जान बचाई। वहीं खनन करती पकड़ी गई एक ट्रैक्टर ट्रॉली को माफिया जबरन छीन कर ले गए। वनकर्मी ने गुलर भोज चौकी में तीन नामजद समेत अन्य के खिलाफ तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की है। बेटी से दुष्कर्म के आरोप में सौतेला पिता गिरफ़्तार। एक महिला ने अपनी बारह वर्षीय पुत्री के साथ उसके सौतेले पिता द्वारा दुष्कर्म करने का आरोप लगाते हुए पुलिस को तहरीर दी है। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ केस दर्ज कर उसे गिरफ़्तार कर लिया है। मासूम का कलेजा खाने वाले दंपत्ति समेत चार को उम्र कैद। कानपुर में तांत्रिक के कहने पर बच्ची की हत्या कर कलेजा खाने के मामले में दंपत्ति समेत चार लोगों को कोर्ट ने उम्र कैद की सजा सुनाई है। पति पत्नी पर बीस बीस हज़ार तो दो अन्य दोषियों पर पैंतालीस पैंतालीस हज़ार रुपए का जुर्माना लगा है। घाटमपुर स्थित एक गाँव में 14 नवंबर 2020 की शाम घर में बाहर खेल रही सात साल की बच्ची अचानक लापता हो गई थी। रात भर तलाशी के बाद दूसरे दिन गाँव के बाहर उसका शत विक्षत शव बरामद हुआ था। पिता ने गाँव के अंकुल वंशलाल, कमल राम, बाबू राम व सुरेश जमादार के खिलाफ तंत्र मंत्र के चक्कर में बेटी की हत्या की एफआईआर दर्ज कराई। नमाज़ पढ़ रही पत्नी को चाकू मारा। घरेलू झगड़े में पति ने पत्नी को नमाज़ पढ़ते वक्त चाकू मारकर घायल कर दिया। शोर शराबा होने पर आस पड़ोसी मौके पर पहुँचे तो विवाहिता का पति वहाँ से फरार हो गया। लक्सर की ट्रेनों का रूट 15 जनवरी तक डाइवर्ट। मुरादाबाद लक्सर हरिद्वार रूट की चौदह ट्रेनें कोहरे के कारण एक दिसंबर से दो मार्च तक के लिए निरस्त हैं। इसके बाद आठ ट्रेनें बाराबंकी स्टेशन पर यार्ड रिमॉडलिंग कार्य के चलते रद्द की गई। अब रेलवे ने इस रूट की सोलह अन्य ट्रेनों के रूट डाइवर्ट कर यात्रियों की परेशानी को बढ़ा दिया है।
उत्तराखण्ड से संबंधित ऐसी ही खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।